तो दोस्तों आज बात करेंगे जो आपका ukraine में जो क्राइसिस आया उसको लेके पूरे डिटेल से आज थोड़ा सा डिस्कशन करूंगा, उसको लेके क्या सिचुएशन रही है और क्या-क्या इसके चैलेंजेस हो सकते हैं, इंडिया को कैसे इस पे चैलेंजेस फेस करने पड़ सकते हैं, साथ ही ना, नाटो कंट्रीज़ की बात करूंगा और क्यों आखिरकार क्यों रशिया ने ये स्टेप उठाया और रशिया को क्यों डर भी नहीं लग रहा है काफ़ी ज़्यादा सैंक्शंस लगने के बाद भी। इसके बारे में काफ़ी सारी चीज़ों को डिस्कस करूंगा आज के इस वीडियो में। मैं आपको बेसिक जो आपका international relation है वो इस वीडियो के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों अगर आप लोग सबसे पहले चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो मैं आज बेसिकली मैप का यूज़ करके ही आपको सारी चीज़ें क्लियर कराने वाला हूँ, ज़्यादा इसमें होच-पोच नहीं करूँगा। मैप में पीडीएफ फाइल है इसीलिए थोड़ा सा इसको जूम करने में मुझे आसानी मिलती है, इसलिए मैंने ये डाउनलोड करके रखा है। तो इस मैप के द्वारा ही हम लोग सारी चीज़ों को आज के इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल देखो रशिया, अगर सुपर पावर की हम लोग बात करें है ना वर्ल्ड में, इस हमारे अर्थ में, तो दो कंट्रीज काफ़ी ज़्यादा फेमस है। आपका एक होगा United State of America and the second one is Russia. फिर आप देखोगे कि सुपर पावर के तौर पे आपका चाइना भी उभर के अच्छे खासे आ रहा है, फिर इधर आपका यूरोपियन कंट्रीज हो जाते हैं। लेकिन देखो रशिया को थ्रेट महसूस होने लगा ukraine से। अब देखो ukraine के बारे में आपको जानने से पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि हम लोग का इतिहास कैसा रहा, हम लोग का हिस्ट्री कैसा रहा है, है ना। हुआ क्या था ना कि आपका जो सेकंड वर्ल्ड वार हुआ तो इसके बाद क्या हुआ था ना, जो आपका नेशन था वो दो गुट में पोलराइज हो गया था, दो गुट में बढ़ गया था, दो पोलर में बढ़ गया था। 1945 का बात था, आपको पता है, वर्ल्ड वार टू खत्म हुआ, उसके बाद पोलराइजेशन हुआ, दो गुट में बढ़ गया। पहला जो था आपको यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका आपका, इसके साथ कौन सा बना था ग्रुप, एक नाटो का बना था। फिर उसके बाद रशियन यूएसएसआर जो आपका बना था, और जो आपका यूरोपियन के कुछ कंट्रीज, ये जो कंट्रीज है ukraine, बेलारूस, ये सब सारी कंट्रीज पहले किस में थी, रशिया में थी। अब क्या होता है ना कि अब आपको पता होगा, इसके बाद देखो हल्का सा आप, मैं रिवाइज कराने की कोशिश करूंगा आपको, सारा डिटेल में तो नहीं जाऊंगा, लेकिन चीज़ों को जरा सा बारीकी से आप लोग समझो। किसी और वीडियो में डेट वगैरह के साथ अच्छे से आपको कैप्चर करा दूंगा हिस्ट्री को, जब एक्स्ट्रा लेक्चर लूंगा तब। आज के लेक्चर में बस आप इतना समझो कि क्या कंडीशन है, क्या सिचुएशन रही, international relation कैसे वर्क कर रहा है। देखो आपको पता होगा कि अभी कोई डिप्लोमेसी काम नहीं कर रही है, भारत के कई सारे छात्र आपका ukraine में फंसे हुए हैं, लेकिन डिप्लोमेसी कोई काम नहीं कर रही है। आपको पता होगा ना, अभी मोदी जी से बात भी हुई, जो आपके रशियन के जो है पुतिन से, उनसे बात हुई मोदी जी की, तो उनका साफ कहना है कि ठीक है, हम लोग आपको जो भी इन्फॉर्मेशन होगा वो हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, लेकिन अभी तक ये नहीं बोला कि वार को रोका जाएगा या वो ऐसा कुछ नहीं बोला गया था। हालांकि रशिया बोल रहा है कि वार को रोक देंगे, लेकिन आप लोग क्या करो, हार जाओ, अपना मैंने खुद को नेक्स्ट सौंप दो, समर्पण कर दो, तब हम लोग ये युद्ध को रोक देंगे। अब देखो समर्पण करना किसी भी देश के लिए सोवरेनिटी तो कभी रही नहीं, समझो, ठीक है। अब देखो क्या होता है ना कि आ जाता है क्यूबा क्राइसिस। देखो आपका क्यूबा यहाँ पे है ना, क्यूबा क्राइसिस, यहाँ पे लग जाती है मिसाइलें भाई साहब रशिया की, और उसके बाद यहाँ पे रशिया क्या मतलब कि उस समय यूएसएसआर था, है ना, बाद में ना टूट गया, यूएसएसआर टूट गया, तब जाके आपका ये रशिया अलग हो गया और बाकी कंट्रीज अलग हो गए, खुद को इंडिपेंडेंट कर लेते हैं। तो क्यूबा में मिसाइल सेट कर दिया जाता है, फिर इधर उसी तरीके से अमेरिका इधर ले आता है, नॉर्वे में कर लेता है।
अब क्या होता है ना, इससे कोल्ड वार का सिचुएशन आ जाता है। कोल्ड वार का सिचुएशन चल रहा है आपका, है ना, काफ़ी ज़्यादा टेंशन लगता है। उस समय भी ऐसा सिचुएशन चल रहा था, मान लो आज या ना कल युद्ध हो जाएगा। आपको पता होगा ukraine के युद्ध को लेके भी काफ़ी ज़्यादा जो थिंकर रहते हैं, एक्सपर्ट थे, वो भी बता रहे थे कि युद्ध नहीं होगा, पॉसिबिलिटी नहीं बन रही थी। और रशिया पे, रशिया को कहीं ना कहीं दबाव रहता है ना यार, किसी भी कंट्रीज पे युद्ध करना बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन भी रशिया ने ये इन्वेजन कर ही दिया। क्यों किया समझते हैं। तो देखो आपका क्या हुआ ना, पोलराइजेशन हुआ था, आपका कोल्ड वार स्टार्ट हो गया, ठीक है, अमेरिका और आपका रशिया के बीच में कोल्ड वार स्टार्ट हो गया। अब क्या हुआ, दोनों सुपर पावर, हम सुपर पावर, ये सुपर पावर, और दोनों मतलब ऐसा सिचुएशन था ना उस समय कि आज कब वार हो जाएगा ये कहना हर किसी किसी के बस में नहीं था, वो कभी भी वार हो सकता था। लेकिन फाइनली चीज़ें सलट गई, बातों से सलट गई, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ ना कि रशिया टूट गया, रशिया टूट गया। उसके बाद उसके जो कुछ कंट्रीज थे ना वो खुद को इंडिपेंडेंट घोषित कर लेते हैं, लेकिन अमेरिका तो एक सुपर पावर के मतलब एक पोलर, एक ध्रुव पे आके केंद्रित हो गया, है ना। अमेरिका ही सुपर पावर के तौर पे उतरा, उतरा क्या उभर गया वो, और जो रशिया था कई भाग में टूट गया। आपको पता होगा कई सारी स्टोरीज इससे जुड़े हुए हैं रशिया को लेके। आप जब भी जाओ जानोगे तो कई सारे कंट्रीज़ का इतिहास इसके साथ जुड़ा हुआ है। और रशिया वाकई में यार अभी जो ukraine का युद्ध हो रहा है, रशिया पावरफुल है, कहाँ ukraine टिकेगा, टिकेगा तो नहीं। खैर इस सबको छोड़ते हैं। तो ऐसा कुछ कंडीशन हुआ, रशिया टूट गया, कोल्ड वार के बाद रशिया टूट गया। अब देखो क्या हुआ ना, अब अमेरिका अपना एक्सपेंशन नीति को अपनाता है, है ना, और क्या करता है, यूरोप, यूरोप के कंट्रीज़ में यहाँ पर आपको जो नाटो है ना उसको आगे एक्सपैंड करता है। अब एक्सपैंड करता है तो क्या होता है ना भाई साहब कि वो रशिया की तरफ बढ़ने की कोशिश करता है। अब देखो नाटो कंट्री है ना, तो इसमें देखो सबसे पहले तो नाटो कंट्री की बात आप समझ लो। नाटो कंट्रीज मीन्स व्हाट कि अगर काफ़ी ज़्यादा तो ट्रेड एग्रीमेंट होते हैं, नो डाउट उसमें ट्रेड एग्रीमेंट लेके है। अब ये है ना कि अगर नाटो कंट्रीज़ में किसी एक में भी अगर हमला होता है ना तो उस पर सब पे हमला माना जाता है और उस पर हमला कर दिया जाता है, है ना। मतलब कि देखो अभी ukraine तो आपका नाटो कंट्रीज़ का सदस्य नहीं है, अगर ukraine नाटो कंट्री का सदस्य रहता है, मेंबर रहता ना, तो अभी सारे लोग आ जाते हैं युद्ध करने के लिए, लेकिन ukraine नाटो का सदस्य नहीं है। ukraine को बलि का बकरी बना दिया गया है, बता रहे हैं प्यादा बना के अमेरिका यूज़ किया है, सिंपल सा यही लॉजिक है। समझो क्या होता है, ये सारे कुछ कंट्रीज़ है यूरोपियन के नाटो में आ जाते हैं, है ना। और क्या होता है, अमेरिका यहाँ पे अपने जो भी मिलिट्री के सामान वगैरह डिप्लॉय वगैरह करके रखता है, ठीक है, मिसाइल वगैरह डिप्लॉय करके रखता है। अब ukraine पे भी अभी बात आ रही थी, आपको पता होगा 2008 में, है ना, एक चीज़ समझो, 2008 में क्या हुआ ना, जॉर्जिया ये भी कुछ वैसे कंडीशन में फंसा हुआ था, रशिया ने तुरंत उस पर इन्वेजन कर दिया। और आपको पता है 2008 में क्या हुआ है, नहीं पता तो कमेंट करना, मैं बताऊंगा उसको लेके किसी और वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो उसके साथ भी कुछ ऐसा सिचुएशन हुए थे जिसमें रशिया ने उस पर इन्वेजन किया था। 2014 में ukraine ने एक और गलती कर दी। ukraine जा रहा था फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करने के लिए किसी यूरोपियन कंट्री से, नाटो से। अब ऐसे में हो गया रशिया को दिक्कत आ गई, भाई साहब आप ऐसा कैसे कर सकते हो। देखो ये अब समझो ना यार, ये जो ukraine है काफ़ी स्ट्रेटेजिक रूप से रशिया के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला बात तो बॉर्डर शेयर कर रहा है, है ना, उसके बाद सीधे आपके नाटो कंट्रीज यहाँ आ जाएंगे, पोलैंड आ जाएंगे, जर्मनी आ जाएंगे, तो कहीं ना कहीं एक थ्रेड बना हुआ रहता है। और जो ukraine की बात करें तो ukraine का जो आपका ईस्टर्न साइड में है ना, वहाँ पे आपके काफ़ी ज़्यादा रिजर्वर्स हैं, मिनरल्स हैं, माइंस हैं, जो काफ़ी स्ट्रेटेजिक रूप से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रशिया के लिए। और अगर, और एक चीज़, हाँ, ये जो आपका ईस्टर्न पार्ट पे है जो भी ukraine की, अगर यहाँ से डिवाइड कर देते हैं उसको हम लोग ukraine अगर डिवाइड करते हैं दो पार्ट में, तो उसके ईस्टर्न पार्ट में जो भी है वहाँ के लोग रशियन को सपोर्ट करते हैं, है ना, जबकि उसकी वेस्टर्न साइड में जो लोग भी है ukraine के, वो लोग रशियन को नहीं है बल्कि अमेरिका को सपोर्ट करते हैं। तो खुद में ही यहाँ पर दो गुट में बटा हुआ है। हालांकि देखो ukraine एक सॉवरेन कंट्री है, लेकिन रशिया कभी इसको माना नहीं है। रशिया हमेशा अपना इन्फ्लुएंस दबा के रखा है ukraine पे लेके। 2014 में यही जब हुआ कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करने गया ukraine, तो उसके बाद क्या, ये जो क्रीमिया रीजन है, ये वाला रीजन, ठीक ना, ये जो नीचे वाला रीजन है, उसको क्या कर लिया, एनेक्स कर लिया किसने, रशिया ने इन्वेजन करके। अब करेगा नहीं यार, मतलब उसको कहीं ना कहीं थ्रेट लगता है उससे। तो ये कुछ कंडीशन यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि अभी तक क्या क्या ukraine के साथ हुआ है। अब समझते हैं कि अब भी जो करंट का सिचुएशन वो क्यों पैदा हुआ। पहली बात, ukraine तो स्ट्रेटेजिक रूप से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ही, है ना। अब देखो करंट सिचुएशन ये हुआ ना कि ukraine जा रहा था मेंबरशिप लेना है किसका, नाटो का। हालांकि देखो अगर आप देखोगे ना तो ukraine क्वालिफाइड नहीं है, क्वालिफिकेशन नहीं है उसके पास कि वो नाटो का, क्योंकि नाटो भी अपना जो कंट्रीज मेंबर के लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन लगा के रखा है, डेमोक्रेटिक होना चाहिए, प्योरली सॉवरेन होना चाहिए, करप्शन कम होना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें उसमें है। लेकिन भी वो उसको ukraine को बोल रहा था कि आ जाओ भाई आ जाओ, हम तुमको अपना मेंबरशिप देते हैं, उसके बाद तुम अपना मज़े से रहना, हम लोग के साथ सब कुछ सही रहेगा, ऐसा कुछ था, भला फुसला के बुला लिया। अब देखो ये सिचुएशन ऐसा नहीं है आपको लग रहा होगा, सिचुएशन दिखती कुछ और है। मैंने आपको हमेशा से बताया जो आपका अफगानिस्तान का हुआ था, साथ ही चाइना ताइवान का हुआ था, तो मैंने आपको हमेशा से बताया है कि चीज़ें जैसे दिखती है वैसी होती नहीं है, है ना। ukraine भी बहुत खुश खुश में चल गया अमेरिका का साइड, है ना, नाटो की तरफ जाने को झुकाव आ गया उसका। तो ऐसे में हुआ क्या, और ukraine मानने को ही तैयार नहीं, ukraine बोलता है हम जाएंगे जाएंगे जाएंगे, वहाँ की सरकार बोलती है। तो ऐसे में रशिया को हो गया गुस्सा, रशिया बार बार उसको वार्न किया कि मत जाओ, मैं हूँ यहाँ पे। तो अब ऐसे में रशिया को आ गया गुस्सा। अब देखो कई केवल यही रीज़न नहीं है रशिया का गुस्सा आने का, है ना। हालांकि देखो रशिया ने जो अभी किया है, वार जो हो रहा है उसके मैं अगेंस्ट में हूँ, ऐसा नहीं कि मैं उसको सपोर्ट कर रहा हूँ। कहीं पे भी जेनोसाइड हो रहा है, कहीं पे भी लोग मर रहे हैं तो I am against that. लेकिन रशिया को इसमें थ्रेट लगा। अब देखो थ्रेट के बाद भी एक और रीज़न भी है इसका। रीज़न ये है ना कि पुतिन का आपको पता होगा, नहीं पता तो सुन लो, पुतिन का इतना प्रॉपर्टी है ना, मिलियन बिलियन डॉलर का प्रॉपर्टी है पुतिन का। और लोग जान रहे हैं रशिया में काफ़ी ज़्यादा इसके अगेंस्ट में, पुतिन के अगेंस्ट में है। तो अब उनका माइंड डाइवर्जन करने के लिए कहीं ना कहीं रशिया यहाँ पे इन्वेजन कर रहा है ताकि उनका रुख मोड़ लिया जाए। अच्छा अब पूछोगे कि ये क्या रशिया के लोग इसके अगेंस्ट नहीं बोल रहे? देखो वहाँ पे कुछ और दिखाया जाएगा ना यार, ऑब्वियस है कंट्री के प्रोस्पेक्टिव में चीज़ों को दिखाया जाएगा ना। लेकिन है कुछ ऐसा तबका भी है जो पुतिन के अगेंस्ट भी बोल रहा है। हालांकि पुतिन का सत्ता को अभी तो 2036 तक, 2036 तक वो वहाँ के रहेंगे मिनिस्टर प्राइम, राष्ट्रपति, तो अभी कोई वैसा इशू नहीं है वहाँ के लिए, पुतिन के लिए।
तो ये सारी सिचुएशन है कि एक रीज़न ये भी है कि पुतिन अपनी प्रॉपर्टी वाले जो सिचुएशन से बचने के लिए ये काम कर रहा है। ओके, अब समझते हैं कि रशिया डर क्यों नहीं रहा है, इतने सारे सैंक्शन लगा दिए जा रहे हैं, है ना, रशिया डर क्यों नहीं रहा है। अच्छा, भारत के स्टैंड को भी समझने की कोशिश करेंगे आज के इस वीडियो में कि क्या सिचुएशन रहता है और क्या अगर ये युद्ध ज़्यादा बढ़ जाता है तो क्या कंडीशन हो सकते हैं देश दुनिया में, कैसा सिचुएशन आ सकती है, वर्ल्ड वार थर्ड क्यों हो जाएगा। लोग कह रहे हैं कि वर्ल्ड वार थर्ड हो जाएगा, क्यों आखिर हो सकता है ऐसा। तो देखो, सबसे पहले रशिया डर इसलिए नहीं रहा है ना सैंक्शन लगा देने से, क्योंकि उसके पास एक चाइना स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, चाइना काफ़ी बहुत अच्छे दोस्त है चाइना एंड रशिया, और भारत के साथ तो अभी भी संबंध अच्छे, बात करते हैं थोड़ी देर में आता हूँ भारत पे भी। इधर पाकिस्तान हो गया, तो देखो इधर जो भी कंट्रीज़ हैं एशिया में, उससे रशिया के रिलेशन अच्छे खासे रहे हैं। हालांकि देखो जापान ने भी कंडेम किया है जो भी रशिया ने किया है उसको लेके, सब बोल रहे हैं कहीं ना कहीं कुछ तो गलत है, लेकिन भी देखो रशिया खुद में एक सुपर पावर है ना, उसकी इकोनॉमी भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, है ना। इसीलिए रशिया को इस बात का डर नहीं, क्योंकि रशिया उसका अल्टरनेटिव ढूंढ के रखा है। अगर इकोनॉमी उसको में क्राइसिस आते हैं इकोनॉमी में, हालांकि ऐसा नहीं है कि बिल्कुल क्राइसिस नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन एक देश को देश से बढ़ के और क्या हो सकता है, रशिया की यही सोचना है। और आपको पता होगा पुतिन की मैं बायोग्राफी आपको बताया हूँ एक बार, लेकिन आप बोलोगे तो यहाँ पे नहीं बताऊँगा, अपने क्लास में बताऊँ, लेकिन हाँ वीडियो में एक दिन जरूर बताऊँगा पुतिन की क्या बायोग्राफी, क्या लीडर है वो भी एकदम मतलब लीडर यार, लीडर कुछ ही ऐसे लीडर होते हैं जिन्होंने मतलब एक इतने बड़े देश पे अपना शासन स्थापित किया कहीं ना कहीं। तो सिचुएशन ये है और आपका अल्टरनेटिव ढूंढ के रखा है रशिया, सारे छोटे-छोटे कंट्रीज से वो अपना व्यापार कर रहा है। हालांकि वो डिपेंडेंट नहीं है रशिया ने, रशिया उतना ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं है यूरोपियन कंट्रीज़ पे, लेकिन भी कहीं ना कहीं इम्पैक्ट पड़ेगा। रशियन रशिया डिपेंडेंट नहीं है, लेकिन यूरोपियन जो कंट्री है वो रशिया पे डिपेंडेंट है। जर्मनी पे आपका जा रहा है गैस पाइपलाइन जा रहा है, जर्मनी चाह के भी कुछ नहीं बोल सकता रशिया के अगेंस्ट में, बोलता है ये सही नहीं हुआ, जो भी हुआ है सही नहीं हुआ, लेकिन वो उसके अगेंस्ट नहीं जा सकता। सैंक्शन लगाने से पहले उसको सोचना पड़ेगा। हालांकि अभी तो बात आ रही है कि अमेरिका से कि और यूरोपियन कंट्री से कि पर्सनली जो आपका पुतिन है उन पे पर्सनली सैंक्शंस लगाए जाएंगे, उसके प्रॉपर्टी पे सैंक्शन लगाए जाएंगे जो भी दूसरे कंट्रीज़ में है, अमेरिका में है, यूरोपियन में कंट्रीज़ में है, उस पर सैंक्शन सैंक्शन लगाए जाएंगे, ऐसा बात निकल को आ रहा है। हाँ, इससे थोड़ा सा पुतिन को बुरा लगेगा। देखो पुतिन का क्या है ना, वो बेसिकली जो वहाँ का आर्म है, आर्मी है, उसको हटाना चाहता है, वहाँ पे खुद का मिलिट्री इस्टेब्लिश करना चाहता है ukraine में। रीज़न वो है कि वो इसको थ्रेट के तौर पे देखता है, सिंपल सा बात ये है। अब देखो ऐसे में इंडिया के लिए चैलेंजेस क्या हैं, उसके बाद वर्ल्ड वार थ्री की तरफ भी मैं आऊँगा। पहले चैलेंज ये है ना, इंडिया में आपको पता होगा 370 जब हटा तब कोई भी कंट्री पाकिस्तान का समर्थन पे नहीं आया था। यूरोपियन कंट्री तो बिल्कुल नहीं आए थे, रशिया ने भी कुछ हाथ जोड़ दिया था उसको, पाकिस्तान को पता है ना। अच्छा, पाकिस्तान से मुझे याद आया, अभी प्राइम मिनिस्टर गए हुए थे रशिया के दौरे पे, भाई साहब ऐसे स्टेटमेंट मुझे, मैं ऐसे समय पे आ रहा हूँ कि मुझे मज़ा आ गया। मतलब ये कोई बात हुई, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर है और ऐसे बात कर रहे हैं, ऐसे सिचुएशन में, वार का सिचुएशन चल रहा है उस टाइम पे ऐसे बात कर रहे हैं। हालांकि पुतिन ने उन्हें तो भाव दिया ही नहीं, पहली बात तो वो देते भी नहीं उसे, वो बस आ जाता है।
अ, मैंने कुछ एक दो मीम देखा था, उसमें कह रहा था कि यही आ, मतलब अभी बताता हूँ, रुक जाओ बताता हूँ। हुआ क्या ना, अब रशिया जो है आपका है उस पर भारत कोई स्टैंड क्या ले रहा है। देखो भारत का सिंपली बोलना, भारत तो अभी सबसे पहले ukraine पे अपने जो छात्र है जो भी रह रहे हैं उनको बचाने पे लगा हुआ है, है ना, डिप्लोमेसी चल रही है। अब भारत का स्टैंड की बात करें तो भारत डायरेक्टली खुल के नहीं बोल रहा है, क्योंकि यार रशिया ने सपोर्ट किया था पाकिस्तान के टाइम पे, कश्मीर वाले मुद्दे पे, यूरोपियन ने भी सपोर्ट किया था, तो हम लोग किसके अगेंस्ट जाए, जा नहीं सकते। जो बाइडन बोल रहे हैं यार भारत कुछ तो बोलो यार। अच्छा यू, ukraine के एम्बेसडर ने बोला, भारत से रिक्वेस्ट किया कि सर मदद कर दीजिए, आप बहुत एक उभरते लीडर के तौर पे आ सकते हैं, आप ही जो है कर सकते हैं आप। इतना भारत को इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है अभी के टाइम पे, है ना। लेकिन देखो भारत की भी कुछ मजबूरियां हैं। मजबूरी ये है कि रशिया के साथ हम लोग का बहुत अच्छा, और आज से नहीं बहुत पहले से ही बहुत अच्छा फ्रेंडशिप रहा है, और रशिया से हमारी इकोनॉमी ट्रेड भी बहुत ज़्यादा है। अब ऐसा नहीं है कि रशिया से नहीं है तो अमेरिका से नहीं है, यूरोप से नहीं है, बहुत अच्छा वहाँ से भी है यार। हम लोग दोनों तरफ से फंसे हुए, हम लोग रशिया ना रशिया की तरफ से बोल पा रहे हैं ना अमेरिका की तरफ से बोल पा रहे हैं, हम लोग बीच का रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं कहीं ना कहीं, है ना। तो ये सिचुएशन भारत के साथ अभी लगी हुई है। अच्छा हाँ, मीम ये चल रहा है ना कि ये सारे सिचुएशन में रशिया अगर पूछता है और अमेरिका अगर पूछता है कि क्या करे तुम भी कुछ बोलो, तो <laughs> कुछ ऐसे मीम चल रहे हैं जिसमें बोल रहा है कि यही मौका है, कश्मीर को पूरा ले लो, जो पीओके है उसको ले लो, सब कुछ बोल रहा है, मीम चल रहे हैं ऐसे, मैं कमेंट नहीं कर रहा हूँ। और जब ये दोनों कोई भी जो बाइडन पूछे, रशियन पूछे, तो सीधे बोल रहा है अभी हम बिजी है वहाँ पे। तो खैर ये मुद्दे अपार्ट फ्रॉम दिस, अब देखते हैं हम लोग थर्ड वर्ल्ड वार का सिचुएशन कैसे बन रहा है। नाउ सी, देखो क्या होता है ना, वार का सिचुएशन जो भी वर्ल्ड वार होता है ना, वो मतलब एक तरफा तो होता नहीं। हालांकि देखो यार ukraine को भी थोड़ा समझना चाहिए कहीं ना कहीं कि जो भी आपको आज कल जो भी आपको हेल्प करेगा वो रशिया ही करेगा, ये डेफिनेटली, क्योंकि वो छोटा कंट्री है, रशिया पावरफुल है, वो जीत नहीं सकता, सिंपल बात है। खैर अभी तो मैंने सुना कि जो स्नेक आइलैंड है उस पर थर्टीन ट्रूप्स थे ukraine के, और जैसे ही रशियन ट्रूप्स आए वहाँ पे, ukraine के जो सोल्जर्स थे उन्होंने मतलब गाली दिया उन्हें और कहा भाग जाओ हम लड़ेंगे, और वो लड़े और शहीद भी हो गए अपने देश के लिए। हालांकि चलो अच्छी बात है अपने देश के लिए लड़ना, शहीद होना, दिस इज़ गुड थिंग. और उन्हें ऑनर भी किया गया ukraine से। ukraine, चलो देखते हैं, हाँ वर्ल्ड वार थ्री के बारे में ज़रा सा समझते हैं क्या सिचुएशन बन रही है। देखो चाइना, आपको पता होगा ये जो वार का सिचुएशन आता है ये मौका देता है सबको को, है ना, ये मौका देता है सबको को। अभी देखो क्या सिचुएशन है, जैसे आपको पता होगा अफगानिस्तान में भी हुआ है ना, सॉरी हाँ अफगानिस्तान में जो अभी हुआ। अब देखो मान लो रशिया अभी इन्वेजन कर रहा है ukraine में, काफ़ी ज़्यादा मतलब वार, मतलब कोल्ड वार टाइप का सिचुएशन है, सारे लोग देख रहे हैं। अमेरिका तो मदद करने वाला नहीं है, किसी भी कीमत नाटो कंट्री मदद मदद करने वाली नहीं है। हाँ नाटो का मेंबर रहता ukraine तो ukraine को मदद मिलता, लेकिन अभी मदद नहीं मिलने वाला है। सो नाउ ये है, कि एक चीज़ समझते हैं हम लोग, हो क्या रहा है ना, जो आपका नॉर्थ कोरिया है कोरिया है, वो भी कहीं ना कहीं एक बार ताक लगाए रहता है। देखो समझो China, first of all China की बात करते हैं ना, चाइना का हमेशा से दावा रहा है ताइवान पे, और ये देखो ताइवान आपका यहाँ पे है, तो चाइना कहीं ना कहीं इन्वेजन करने की कोशिश करेगा ताइवान पे, क्योंकि उसको सारे लोग अगर बिजी हैं यहाँ पे तो वो कहीं ना कहीं कोशिश करेगा यहाँ पे एंट्री लेने की ताइवान पे, या फिर भारत पे तो करेगा ही नहीं, भारत पे किसी भी कीमत पे करेगा नहीं चाइना, क्योंकि जान रहा है कि सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा वर्स्ट हो जाएगी, तो वो ताइवान पे करने की कोशिश करेगा। अगर चाइना ताइवान पे करता है तो कहीं ना कहीं ये जो आपका नॉर्थ कोरिया है, अपने पगलाल आदमी है, जानते हो आप लोग, ये बोलता है, बार बार धमकी देता है जापान को लेके। देखो होता क्या नहीं, जब कोई थोड़ता है ना, बोलते हैं ना कोई चीज़ एक कोई गलती कर दिया तो उसके पीछे पीछे गलती करते करते चले जाता है, तो कोई थोड़ दिया तो वही बात हो गया कि चाइना भी ताइवान पे कर सकता है इन्वेजन। और उसके बाद बात करें, भारत अपना ले लेगा अगर, तो दैट्स अ गुड पार्ट। लेकिन भारत तो ऐसा खुद खुद की तरफ से तो ऐसा कुछ करता नहीं है जल्दी, भारत को जब तक सामने से कुछ हमला नहीं होता तब तक खुद वैसा नहीं करता है, नो इशू इसको लेके। लेकिन हाँ, ये सिचुएशन आपको बन रही है। फिर आपको पैलेस्टीन वाला जो आपका सिचुएशन है आपको पहले से पता है, वहाँ पे हालात बिगड़ सकती हैं। चाइना का जो आपका ताइवान वाला रीजन मैंने आपको बता दिया, तो कुछ ये सारे कंडीशन आपको बन रहे हैं, अफगानिस्तान के भी। तो ये सारे सिचुएशन जो ऐसे बन रहे हैं ना, जियो पॉलिटिक्स में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि अगर किसी एक कंट्रीज़ में आपको पता होगा ना, हाँ एक चीज़ जान लो, स्टॉक मार्केट रशिया का गिर गया भाई थर्टी परसेंट, जिस दिन वार हुआ उस दिन थर्टी परसेंट तक उसका स्टॉक मार्केट गिर गया। ऑयल का प्राइसेस एकदम हाइक पे चला गया है। हालांकि अमेरिका रिक्वेस्ट कर रहा है सारे कंट्री से कि यार आप ऑयल के प्राइसेस मत बढ़ाना, क्योंकि रशिया आपको पता होगा कि इम्पोर्ट एक्सपोर्टर है ऑयल का, अच्छा खासा एक्सपोर्टर है। तो ये सारी सिचुएशन चल रही है देश की कंट्रीज़ में। और हाँ, अगर ऐसा चाइना भी कर लेता है, करता है, उम्मीद नहीं करता हूँ यार, आई होप कि सारी चीज़ें वेल सेटल हो जाए, बाद से सारी सिचुएशन हैंडल हो जाए। चाइना नॉर्थ कोरिया अगर ऐसा कुछ करता है तो सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा वर्स्ट हो सकती है। और अभी तक बात करें तो सारे कंट्रीज़ ने, अब हाँ एक चीज़ मैं बोलूँगा, जो यूनाइटेड नेशन है भाई साहब, कोई काम का नहीं है United Nation. League of Nation आपको पता होगा बना था फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद, कहाँ सेकंड वर्ल्ड वार रोक पाया। यूनाइटेड नेशन भी कहाँ कुछ कर पाता है। अफगानिस्तान में हुआ भाई साहब कुछ किया नहीं, कुछ बोलता नहीं है। इसराइल में कुछ हुआ कुछ बोलता नहीं है। यार तुम कुछ करो यार, कहाँ लो। तो सिचुएशन काफ़ी वर्स्ट है, प्रे कर सकते हैं। और जहाँ तक यार रशिया मानने वाला नहीं है, रशिया पूरा इन्वेजन करेगा ukraine में, ukraine पे घुसेगा। और वो मुझे लगता है जहाँ तक वो यही करने वाला है, इस पर एक देश बना देगा, पपेट रूलर बना के बैठ बैठा देगा। वो कहने को बस डेमोक्रेटिक रहते हैं, बाकी पपेट रूलर बना के बैठा देगा और बाकी कंट्रोल अपने हाथ पे रख लेगा रशिया। तो ये सारी सिचुएशन अभी देश पे लेके चल रही है। बाकी जो भी अपडेट होती है, आई होप कि आप लोगों को क्लियर समझ में आ गया होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो यार बताना यार कैसी लगी वीडियो। चलो किसी और वीडियो में बात करूँगा, ठीक है। तो चैनल सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।